नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel JARDHARI classes में। दोस्तों, Uttarakhand GK previous year MCQ series का आज हम यहाँ पे ला रखे हैं पार्ट नंबर सेवन। सिक्स पार्ट यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप जाके उन सभी 180 क्वेश्चंस को देख सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो भी शुरू करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 181 है, जोशीमठ औली रज्जू मार्ग कब शुरू किया गया था? तो ये शुरू किया गया था यहाँ पे अक्टूबर 1993 में। तो 181 का करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड में सिडकुल मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो जो ये सिडकुल मुख्यालय है ये स्थित है देहरादून में। ऑप्शन बी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 182 का राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 183 है, हरिद्वार पर आधारित न्यूज इन इंडिया पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो यहाँ पे आप ऑप्शन देख सकते हैं। तो न्यूज इन इंडिया के लेखक हैं जॉब फ्रांसिस व्हाइट, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 184 है, उत्तराखंड में स्पर्श गंगा अभियान प्रारंभ किया गया था। तो कौन से वर्ष में ये प्रारंभ किया गया था? तो 2009 ईस्वी में स्पर्श गंगा अभियान प्रारंभ किया गया था। तो 184 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option D. Question number 185 है, गढ़वाल विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी दोस्तों 1973 ईस्वी में गढ़वाल विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी। तो ए ऑप्शन है 185 का राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 186 है, फूलों की घाटी से होकर कौन सी नदी बहती है? तो उस नदी का नाम है यहाँ पे पुष्पावती नदी जो है वो फूलों की घाटी से होकर बहती है। तो 186 का राइट आंसर है option B. Question number 187 है, उत्तराखंड सरकार का वित्तीय वर्ष किस माह से शुरू होता है? तो कौन से माह से ये शुरू होता है? 187 का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी, अप्रैल माह से ये शुरू होता है। क्वेश्चन नंबर 188 है, चिपको आंदोलन का संबंध है? तो वन बचाव से संबंध है चिपको आंदोलन। 188 का राइट आंसर है option C. Question number 189 है, टिहरी में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किसने की? तो ऑप्शन ए है सुदर्शन शाह, बी है भवानी शाह, सी है प्रताप शाह और डी है भरेंद्र शाह। तो 189 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, प्रताप शाह ने टिहरी में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत की थी। क्वेश्चन नंबर 190 है, हिमालय आर्ट पुस्तक किसकी रचना है? तो यह है जीसी फ्रेंच की रचना है यहाँ पे हिमालय आर्ट पुस्तक। 190 का राइट आंसर है ऑप्शन बी।
क्वेश्चन नंबर 191 है, कौन कत्यूरी राजाओं की कुल देवी के रूप में पूजी जाती है? तो जो नंदा देवी हैं ये कत्यूरी राजाओं की कुल देवी के रूप में ये पूजी जाती है। 191 का राइट आंसर है option D. Question number 192 है, आदिगुरु शंकराचार्य की समाधि स्थिति है, तो ये है दोस्तों केदारनाथ में। 192 का राइट आंसर है option B Kedarnath. Question number 193 है, 1995 ईस्वी में कल्याण सिंह रावत द्वारा मैती आंदोलन की शुरुआत किस स्थान से की गई थी? 193 का राइट आंसर है ऑप्शन बी, ये शुरुआत हुई थी ग्वालदम से। क्वेश्चन नंबर 194 है, उत्तराखंड में अट्टा बट्टा क्या है? तो उत्तराखंड में अट्टा बट्टा एक प्राचीन विवाह व्यवस्था है। ऑप्शन बी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 194 का करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 195 है, पूर्वी रामगंगा नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो कौन से ग्लेशियर से होता है पूर्वी रामगंगा नदी का उद्गम? तो ये होता है नामिक नामक ग्लेशियर से। तो 195 का राइट आंसर है ऑप्शन डी। और दोस्तों अगर आपको JARDHARI CLASSES के कोई भी Notes लेने हैं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप JARDHARI CLASSES के कोई भी Notes ले सकते हैं और कोई भी ई बुक आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 196 है, निम्नलिखित में से कौन सा दून उत्तराखंड का भाग नहीं है? तो यहाँ पे आप ऑप्शन देख सकते हैं। तो ऑप्शन बी है पतली दून, कोटा दून, हर की दून, ये सभी क्या है, सभी दून उत्तराखंड की ही एक पार्ट है, लेकिन यहाँ पे नहीं पूछा है तो ऑप्शन ए हो जाएगा बाटा दून उत्तराखंड का कोई भी दून पार्ट नहीं है। 196 का राइट आंसर है option A. Question number 197 है, चरक सदस्य था, तो क्या था यहाँ पे चरक सदस्य? तो ये था कनिष्क राज दरबार का एक सदस्य था चरक। 197 का राइट आंसर है option D. Question number 198 है, उत्तराखंड की प्रादेशिक भाषा में भूकंप के बारे में जन जागरूकता हेतु बनी फिल्म, तो क्या है उस फिल्म का नाम? तो इस फिल्म का नाम है डांडी कांठी की गोदमा, इस फिल्म का नाम है। 198 का राइट आंसर है option A. Question number 199 है, नंदप्रयाग में नंदाकिनी नदी किस नदी में मिलती है? तो ऑप्शन ए है मंदाकिनी, बी है भागीरथी, सी है सरयू और डी है अलकनंदा। 199 का राइट आंसर है नंदप्रयाग में नंदाकिनी से कौन सी नदी मिलती है? अलकनंदा मिलती है।
क्वेश्चन नंबर 200 है यहाँ पर, उत्तराखंड मंत्री परिषद में मुख्यमंत्री सहित अधिकतम कितने मंत्री हो सकते हैं? तो अधिकतम यहाँ पे हो सकते हैं 12 मंत्री। ऑप्शन बी हो जाएगा 200 का राइट आंसर। 201 है यहाँ पे, शीतकालीन में श्री बद्रीनाथ की मूर्ति सांकेतिक रूप से किस स्थान पर स्थानांतरित होती है? तो ये होती है नरसिंह मंदिर जो कि जोशीमठ में स्थित है। तो 201 का राइट आंसर है ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 202 है, दूनागिरी ग्लेशियर स्थित है, तो ये स्थित है यहाँ पर चमोली जिले में। 202 का राइट आंसर है ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर 203 है, राजाजी नेशनल पार्क की स्थापना कौन सी ईस्वी में हुई थी? तो ये हुई थी सन उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में राजाजी नेशनल पार्क की स्थापना हुई थी। ऑप्शन ए हो जाएगा 203 का राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 204 है, बालगंगा निम्न में से किसकी सहायक नदी है? तो बालगंगा यहाँ पे भिलंगना की सहायक नदी है। 204 का राइट आंसर है ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 205 है, वर्ष 1939 में टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना किस स्थान पर हुई थी? तो ये हुई थी देहरादून में। 205 का राइट आंसर है ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर 206 है, पिथौरागढ़ जिले के मालपा में बादल फटने की घटना कब घटित हुई थी? तो ये घटना 17-18 अगस्त 1998 में ये घटना घटित हुई थी। तो 206 का राइट आंसर है ऑप्शन सी। 207 है, मौलाराम की चित्रकला प्रसिद्ध है। तो जो मौलाराम की चित्रकला है वो प्रसिद्ध है गढ़वाल शैली के लिए। तो 207 का राइट आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड की राज्य तितली है, तो क्या है उत्तराखंड की राज्य तितली का नाम? तो 208 का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन डी, कॉमन पीकॉक है उत्तराखंड की राज्य तितली। क्वेश्चन नंबर 209 है, केदारनाथ वन्यजीव अभ्यारण्य को किस जंतु के संरक्षण हेतु स्थापित किया गया था? तो ये किया गया था यहाँ पे हिमालयी कस्तूरी मृग। यहाँ पे 209 का राइट आंसर हो जाएगा। और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अंगाली मठ स्थित है, तो जो अंगाली मठ है ये स्थित है टिहरी गढ़वाल जिले में। 210 का राइट आंसर है ऑप्शन सी। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो, उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।